विधान सभा सिवनी मालवा के अंतरगत आने वाली तहसील दोलरिया के अंतरगत ग्राम खर खेडी तिगरिया में रोड पर भरा पानी से की ग्रामीन की लोग हो रहे परेशान एक वर्ष से भरा पानी जिसमे की मच्छर में पल रहे हैं और घर के आसपास रहने वाले लोग भी हो रहे परेशान मच्छर के काटने से बीमार पर रहे बच्चे जिसमे की ग्रामीनों ने बताया कि हमने हुशंगाबाद में 7 जनवरी 2020 को आवेदन दे चुके थे इसके बावजूद भी किसी प्रकार की कोई समस्या का निराकरन नहीं किया गया जिससे हम लोगों को इसी पानी में से आना जाना करना पर रहा है हम अगर पानी के लिए भी कही जाए तो इसी की चाह में से जाना परता है हमारे छोटे छोटे बच्चे कई बार इसमें गिर पानी के भराव कारण यहां मच्छर पल रही हैं, जिससे की मलेरिया डेंगू जैसी बीमारी की आशनका हो सकती है, अभी फिलहाल में हमारे घर के बच्चे बीमार हो गए हैं, कई बार सरपंच सचिफ को भी अवगत करा दिया है, उनका कहना है कि हमने उसका सीसी रोड का के ल प्रमीनों को ब्राम्तिगरिया निवासी भाई द्वारा बताया गया कि विगत वर्ष एक वर्ष से हम लोग परेशान हैं, हमने इसकी सूचना कलेक्टर तक भी दे दिया भी तक कोई निराकरन नहीं हुआ, देखिये आज की आवाज नियूस के साथ दोलरिया से प्रवीन और की खास रिपोर्ट मस्या है आपकी सर हमरी समय से जहिए बच्चे छोटे-छोटे निकलने की परेशानी पानी भरो रहे हैं गंदगी से मोड़ा मोड़ी वीमार हो जावें अच्छा इसकी कंप्लेंट आपने कहां कहां कि सचीव सर्पन से बोली हमने हमने कोई सुनाई नहीं है, हुसंगबाद आप नहीं है, हुसंगबाद में आपने कहां पर कंप्लेंट की थी? आप किस गया थे हम क्यों आप तो अभी तक वहां भी कोई सुनवाई नहीं हुए आपके कोई सुनवाई नहीं है, यह कितने दिनों से हैं यह तो से हम जहां रहे रहे हैं जही परेशानी है, अम्माज क् स्कूल जा रहा है तो ऐसी आफ़त पड़ रही है, इसके लिए कहां तक कंप्लेंट की आपने? कलेश्टिर आपे हैं, और सर पंसर चिप? उन से भी बोली बे कोई सुनाई नहीं करा हैं, वो क्या बोलते हैं जब तुम सूचना लेके जाते हैं उनके पास के? सर आपका नाम कहां के निवासी हो? टिगरिया के निवासी हैं, क्या समस्या को लेकर आप परिसान हो? सर चिप मेडम से भी बात करी हैं, तो हाव हाव बोल देते हैं, पर काम कुछ नहीं होता है. इसकी कंप्लेंड आपने कहां कहां की? हम एक बार महलने की दस बाई हैं, एक साथ करके और कलेक्टर आप इस भी गये थे, वहां भी हमने लिखके दिया था, बोला गया हमको संतु सब्सक्राइब काम हो जाएगा, पर अभी समस्या पूरे पूरे एक साल हो और बच्चे छोटे-छोटे हैं, मच्छरों के कारण बच्चे भी बीमार पड़े हैं, और अगर यह निकासी करण हो जाए तो मच्छरों से निजात पाजाएं